हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट अपडेट्स के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
आज के इस एपिसोड में हम बात करेंगे telangana government की हाल ही में लॉन्च की हुई LRS scheme 2020 के बारे में। ये telangana की गवर्नमेंट ने एक सुनहरा मौका दिया है उन लोगों को जिन्होंने plots खरीदे हों unregularised layouts में, या फिर उन businessmen के लिए जिन्होंने अपने agricultural lands को plots में डिवाइड करके लोगों को बेच दिए हों या बेच रहे हों, लेकिन अपनी लोकल म्यूनिसिपल अथॉरिटीज़ के पास इन layouts को अप्रूव नहीं करवाया हो। इन दोनों के लिए ये स्कीम बहुत मुफीद है। उनको चाहिए कि इस LRS scheme में अप्लाई करके अपने layouts को रेगुलराइज करवा लें। इससे ये फ़ायदा होगा कि गवर्नमेंट यूजुअली जो फैसिलिटीज़ देती हैं लोगों को, जैसे पीने का पानी या फिर ड्रेनेज systems, ये सब गवर्नमेंट अपने future expansions में जब प्लान करेगी तो आपके plots और आपके layouts को भी इसमें इंक्लूड कर लेगी। मैंने कई लोगों को ये कहते हुए सुना है कि सरकारें तो आती और जाती रहती हैं, तो एक सरकार जो जियो यानी कि जो गवर्नमेंट ऑर्डर लेकर आती है तो आने वाली आइंदा कोई दूसरी सरकार शायद इस पर तवज्जो ना दे। तो ये बात से मैं सहमत नहीं हूँ। जिस वक्त जो गवर्नमेंट ऑर्डर आता है वो सिटीजन्स को उस पर अमल करना बहुत ज़रूरी हो जाता है। तो आपको इस वक्त गवर्नमेंट ऑर्डर यानी GO 131 और GO 135 के तहत जो LRS 2020 में अप्लाई करने की हिदायत दी गई है, इसको आप ज़रूर comply करें। ये आखिरी तारीख इसको अप्लाई करने की है 15th October 2020, यानी 15 अक्टूबर 2020। बस कुछ ही दिन बचे हैं, तो 15 अक्टूबर से पहले पहले आप LRS scheme के अंडर अपने, अ, एप्लीकेशंस ज़रूर फाइल कर दें। अब इसको करने के तीन तरीक़े हैं। या तो एक, आप घर बैठे अपने घर से ही telangana government ने एक LRS के लिए स्पेशल website लॉन्च की है, उस पर login करके आप application फाइल कर सकते हैं। दूसरा, आपको google playstore पर एक LRS 2020 app मिल जाएगा, उसे download करके आप उसके थ्रू कर सकते हैं। या तीसरा, telangana में जितने meeseva centers हैं, आप उन सेंटर्स में कहीं भी जाकर अपने LRS application को फाइल करवा सकते हैं। लेकिन क्योंकि अभी covid का माहौल है और social distancing का ख्याल रखना है, हमें सब जगहों पर कम से कम कतार लगानी है, कम से कम भीड़ होनी चाहिए, तो इसीलिए मैं यही मशवरा दूंगा कि आप अपने घर बैठे website के थ्रू या फिर ऐप को download करके LRS application file कर लीजिए। आज के episode में मैं आपको ये बताऊंगा कि website के थ्रू किस तरह किया जाता है।
एक बात आप याद रखें कि जो documents आपको तैयार रखने हैं वो चाहे आप website के थ्रू करें, चाहे ऐप के थ्रू करें या फिर meeseva जाकर करें, आप जो भी प्रोसेस करें, लेकिन आपको अपने लैंड की ये saledeed एक तैयार रखनी है हैंडी, जिसकी ज़रूरत पड़ेगी। इसका सिर्फ पहला पेज आपको चाहिए होगा जो आपको स्कैन करके रेडी रखना है। आप अपने मोबाइल पर कोई भी फ्री scanningapp download कर सकते हो और पहला पेज आप स्कैन कर लें और फिर आपके पास होगी एक इसके layout की कॉपी, इस प्लॉट के या फिर इस वेंचर के layout की कॉपी, जो भी आपके पास हो आप उसे स्कैन कर लें। और तीसरा अपना aadhar card रेडी रखें। तो ये saledeed जिसके भी नाम पे बनी है वही ख़ुद इस पे अप्लाई करें। तो चलिए अब हम देखते हैं कि website पे किस तरह आप LRS के लिए अप्लाई कर सकते हैं। घर बैठे website के थ्रू LRS के लिए अप्लाई करना बहुत ही आसान है। चलिए मैं आपको जल्दी से दिखा देता हूँ कैसे करना है। ये आपने laptop पर googlechrome या Firefox, आप जो भी ब्राउज़र इस्तेमाल करते हो वो खोल लें और यहाँ पर आप टाइप कर दें website L R S dot Telangana dot government dot in और फिर किया एंटर। यहाँ पर खुल जाएगा ये खूबसूरत सा वेब पेज जिसमें लिखा है municipal administration and panchayat raj departments layout regularization scheme 2020 government of Telangana. Right side आप देखेंगे chief minister के chandrashekar rao की पिक्चर, उसी के नीचे है applyforlrs 2020। उसी के हॉरिजॉन्टली नीचे लेफ्ट साइड आप देखेंगे और एक आइकन दिया है layout regularization scheme LRS applyforlrs 2020। आप ये दोनों में से जो चाहें आइकन दबा दें, लेकिन ये जो ऊपर applyforlrs 2020 है उसके ठीक नीचे यहाँ पर नीड हेल्प या चैट विद अस लिखा है, लेकिन इससे कोई मदद की तवक्को ना रखें, ये डमी है, ये काम नहीं कर रहा है, कर्सर भी नहीं लगेगा इस पर। तो आप सीधे से applyforlrs पे चले जाइए। ये क्लिक किया आपने तो ये पेज खुल गया अप्लाई LRS। यहाँ पर दो ऑप्शंस हैं, इंडियन एनआरआई। अगर आप India में रहते हैं, आपके पास इंडियन मोबाइल नंबर है तो आप इंडियन लिखिए ताकि आपके मोबाइल पर एक ओटीपी आएगा और आप उस ओटीपी को यहाँ पर एंटर करेंगे और अपने अकाउंट को वैलिडेट कर सकते हो। अगर आप एनआरआई हो, India के बाहर रहते हो, तो आप एनआरआई पे क्लिक करें ताकि वो आपको यहाँ पर अपना ईमेल आईडी पूछेगा और ये अकाउंट आपका ईमेल आईडी के थ्रू वैलिडेट हो जाएगा। तो यहाँ पर मैं इंडियन क्लिक कर रहा हूँ और यहाँ मोबाइल नंबर पूछ रहा है वो मेरा, ये मैंने फीड कर दिया अपना मोबाइल नंबर और यहाँ क्लिक कर रहा हूँ जनरेट ओटीपी। ये देखिए दूसरा पेज खुल गया, प्लीज़ एंटर ओटीपी। अब देखते हैं कि मेरे मोबाइल पर क्या आया है ओटीपी नंबर। मेरे मोबाइल पर आया है seven five two three three eight। ये मैंने seven five two three three eight type कर दिया और ये किया वैलिडेट ओटीपी। ये देखिए ये एक खुल गया Layout Regularization Scheme 2020 वाला application page. ये एक ही पेज आपको फिल करना है और ये बहुत ही simple है। ये रेगुलराइजेशन अप्लाइड फॉर, अगर आप इंडिविजुअल प्लॉट ओनर हो ना तो आप ये सेलेक्ट कर लें, और अगर आप लैंड डेवलपर हो, आपने प्लॉटिंग की है और आपको अपने सारे लेआउट के LRS के लिए अप्लाई करना है तो आप ये लेआउट पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर मैंने क्लिक किया इंडिविजुअल प्लॉट। अब यहाँ पर उसके बाद देखिए प्लॉट और लेआउट फॉल्स अंडर, ये जब आप सेलेक्ट पे क्लिक करेंगे तो ड्रॉप बॉक्स आएगा, कॉरपोरेशन, म्यूनिसिपैलिटी या grampanchayat including Hyderabad metropolitan development authority HMDA। तो ये मैंने क्लिक कर लिया ग्राम पंचायत। अगर मेरा ग्राम पंचायत में आता है तो मैं ये क्लिक करूँगा, लेकिन अगर आपके वो दूसरे दो ऑप्शंस में कोई एप्लीकेबल है तो आप वो क्लिक कीजिए। आप saledeed पर देखिए, आपको पता चल जाएगा। ये देखिए प्लॉट और लेआउट फॉल्स अंडर, ये क्लिक कीजिए, ऑप्शंस है जो हमने ऑलरेडी सेलेक्ट किया था। और डिस्ट्रिक्ट, डिस्ट्रिक्ट ड्रॉप बॉक्स में ऑप्शंस है, आपको चूज़ करना है अपना रेलेवेंट डिस्ट्रिक्ट। मंडल, अगेन आप जो भी एप्लीकेबल मंडल है वो चूज़ करेंगे। ग्राम पंचायत जो भी आपका एप्लीकेबल है वो चूज़ करेंगे। विलेज ये भी आप चूज़ करोगे जो एप्लीकेबल है। एक बात याद रखिए कि ये सारे डिटेल्स आपको अपने saledeed में ही मिल जाएंगे, कहीं बाहर आपको ढूंढने की ज़रूरत नहीं है। अक्सर saledeed के सेकंड पेज पर ये सब लिखा होता है, वहाँ से आप कॉपी कर लें। उसके बाद आएंगे प्लॉट डिटेल्स। आपका अपना जो प्लॉट है वो डिटेल्स आपको फिलअप करना है। तो आपकी जो लोकेलिटी है जहाँ ये प्लॉट है ये भी आप saledeed से कॉपी कर सकते हैं। प्लॉट नंबर, मिसाल के तौर पे अगर प्लॉट नंबर 10 है तो प्लॉट नंबर 10 लिख लें। सर्वे नंबर ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपको saledeed में और लेआउट पर लिखा रहेगा, कहीं से भी आप सर्वे नंबर ले सकते हैं। यहाँ एक बात याद रखिए, सर्वे नंबर जब आप टाइप करोगे तो कभी ऐसा हो सकता है कि सर्वे नंबर के बाद कोई तेलुगु में अल्फ़ाबेट आ जाए, जैसे कि आ, जैसे कि सर्वे नंबर 277 ऑब्लिक तेलुगु अल्फ़ाबेट अ लिखा होगा। अब यहाँ पर कोई वर्चुअल कीबोर्ड ऑप्शन नहीं है जहाँ पर तेलुगु अल्फ़ाबेट्स दिए गए हों सेलेक्ट करने में, तो आप अ का इक्विवेलेंट आप ए सेलेक्ट कर सकते हो। आप इस तरह आप कर सकते हो कि 277 बाई ए ले लिया।
अब area extent of plot in square yards, अगर आपका 200 है, 400 है या 500 स्क्वायर यार्ड है तो आप वो यहाँ पर टाइप कर दें कि कितने स्क्वायर यार्ड प्लॉट है। और फिर सेल डीड नंबर, ये सेल डीड नंबर भी आपको वहीं मिल जाएगा सेल डीड पर। ज़्यादातर सेल डीड पेन से लिखा होता है, ये पाँच डिजिट का होता है, पाँच डिजिट, जैसे कि five four five four six of two thousand seven ये टाइप कर दिया। और फिर आपकी जो सब रजिस्ट्रार ऑफिस जहाँ पे ये प्लॉट का रजिस्ट्रेशन हुआ है वो भी स्टैम्प्ड सेल डीड पर ही होगा। वो देखकर आप सेलेक्ट कर लीजिए कि कौन सा आपके लिए एप्लीकेबल है। प्लॉट डॉक्यूमेंट अपलोड, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था, अब आपके डेस्कटॉप पर जो रेडी हैं PDF files, sale deed front page, याद रखिए कि सेल डीड में पाँच छः सात जितने भी पेजेस हों वो सारे अपलोड नहीं करना है। आपको सिर्फ फर्स्ट पेज जो आपका हंड्रेड रुपी स्टैम्प पेपर या फिफ्टी रुपीज़ या जो भी अमाउंट का स्टैम्प पेपर हो, सिर्फ वही फर्स्ट पेज का आपको यहाँ पर पीडीएफ फाइल अपलोड करना है। उसके बाद कॉपी ऑफ लेआउट, ये अगर आपके पास सारे लेआउट की कॉपी है तो वो डाल दीजिए, या सिर्फ अपने प्लॉट का लेआउट है तो वो अपलोड कर दीजिए। बस ये दो डॉक्यूमेंट्स ही अपलोड आपको अपलोड करना है। थर्ड ऑप्शनल है other document type, ULC registration document. अगर आपके पास कोई थर्ड डॉक्यूमेंट इस तरह का हो तो आप अपलोड करें, वरना इसे इग्नोर कर दें। अब आए एप्लीकेंट डिटेल्स, ये आपके अपने डिटेल्स है। आप प्लॉट ओनर, अब आपका पूरा नाम यहाँ टाइप करें, आपके फादर या स्पाउस नेम, आपका आधार कार्ड नंबर, आप मेल हैं या फीमेल, आपका जेंडर, आपका house number, street, colony, locality, town, village, district, जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट है जहां आप रहते हैं, पिन कोड, ये मोबाइल नंबर जो आपने पहले फीड किया था वो डिफ़ॉल्ट आ गया यहाँ पर। अपना ईमेल आईडी टाइप कर दें। अगर कोई ऑल्टरनेट मोबाइल नंबर हो कोई फैमिली मेम्बर्स का तो प्रेफरेबली वो यहाँ पर टाइप कर दें। बस इतना ही था एप्लीकेशन। अब आखिरी ऑप्शन है पेमेंट डिटेल्स। यहाँ पर आपको वन थाउजेंड रुपी पे करना है और दो पेमेंट गेटवेज हैं जो आईसीआईसीआई बैंक के थ्रू है। तो आप ये दोनों में से कोई भी सेलेक्ट कर लें। और इसके क्लिक करने के बाद, क्योंकि अब मैंने यहाँ पे सारे डिटेल्स जेन्युइनली फिल नहीं किए हैं तो मैं यहाँ पर आगे नहीं बढ़ पाऊँगा, लेकिन जब आप ये फिल कर देंगे तो यहाँ पर जब आप क्लिक करोगे तो आपको पेमेंट गेटवे पर ले जाया जाएगा। वहाँ पर आप अपना डेबिट कार्ड हो या क्रेडिट कार्ड हो या इंटरनेट बैंकिंग के ज़रिए हो, आप थाउजेंड रुपीज़ पे कर सकते हैं। वो पे करने के बाद एक रिसिप्ट पॉपअप होगी, वो रिसिप्ट से आप एप्लीकेशन नंबर अपने डॉक्यूमेंट के पीछे पेन से कॉपी करके रख लें। और प्रिंट आउट का भी ऑप्शन है उसमें, अगर आपका प्रिंटर अटैच्ड है तो आप इमीडिएटली प्रिंट ले सकते हो, अगर नहीं है तो वहाँ पर डॉक्यूमेंट को सेव करने के भी ऑप्शंस हैं, जैसे कि आप गूगल ड्राइव में उसको सेव कर सकते हो। अगर ये दोनों भी नहीं कर सकते आप तो प्रिंट स्क्रीन का जो ऑप्शन होता है अपने कीबोर्ड पर, उससे आप वो पिक्चर ले लें स्क्रीन की और वर्ड डॉक्यूमेंट पर पेस्ट करके अपने रिकॉर्ड्स के लिए रख लें। बस इतना ही था एप्लीकेशन का प्रोसेस। तो है ना बहुत ही simple. मैं उम्मीद करता हूँ मेरी आज की वीडियो आपको पसंद आई, इन्फॉर्मेटिव लगी तो दूसरों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए। और आपने अगर अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब और बेल आइकन दबाना ना भूलें।